हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज के वीडियो में हम 30 मई से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों कुछ मिशन हैं, कुछ ऑपरेशंस हैं, वो हम देखते हैं एक बार कि कौन सा ऑपरेशन जो है किसके द्वारा चलाया जा रहा है। तो पहला है ऑपरेशन देवी शक्ति, ये जो है किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो ध्यान रखना है आपको विदेश, विदेश मंत्रालय, ठीक, ध्यान रखना है विदेश मंत्रालय के द्वारा जो है ऑपरेशन देवी शक्ति शुरू किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या था? तो भारतीय विदेश मंत्रालय द्वारा अफगानिस्तान में जो फंसे भारतीय नागरिक हैं उनको निकालने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया गया था। ठीक, ध्यान रखना है अफगानिस्तान से जो भारतीय नागरिक हैं उन्हें वापस लाने के लिए। ऑपरेशन नमस्ते ये किसके द्वारा चलाया जा रहा? तो ये जो है ये चलाया जा रहा भारतीय सेना, भारतीय सेना की ओर से, भारतीय सेना, भारतीय सेना की ओर से चलाया जा रहा है कौन सा ऑपरेशन नमस्ते। और इसे क्यों चलाया जा रहा है, उद्देश्य क्या है इसका? तो खुद को कोरोना वायरस के संक्रमण से मुक्त रखने हेतु। ऑपरेशन वंदे भारत मिशन ये जो है किसके द्वारा चलाया जा रहा है? तो ये भी विदेश मंत्रालय, ध्यान रखना है आपको विदेश मंत्रालय के द्वारा ये भी चलाया जा रहा है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो विदेश में फंसे नागरिकों को, जो भारतीय नागरिक हैं उन्हें घर लाने के लिए operation Vande Bharat mission. Operation Pravah ये किसके द्वारा चलाया जा रहा है? तो कोचीन एयरपोर्ट लिमिटेड, ठीक, ध्यान रखना है आपको कोचीन, कोचीन एयरपोर्ट लिमिटेड के द्वारा ये चलाया जा रहा है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो एयरपोर्ट को बाढ़ के खतरों से बचाने के लिए ये जो है चलाया जा रहा है। ऑपरेशन समुद्र सेतु ये किसके द्वारा चलाया जा रहा है? तो भारतीय नौसेना, ठीक, ध्यान रखना है भारतीय, भारतीय नौसेना, भारतीय नौसेना के द्वारा जो है ये चलाया जा रहा है। कौन सा? ऑपरेशन समुद्र सेतु। उद्देश्य क्या है? तो मालदीव में फंसे जो भारतीय नागरिक हैं उनको वापस लाने के लिए। ऑपरेशन सर्द हवा ये किसके द्वारा चलाया जा रहा है? तो भारतीय जो सीमा सुरक्षा बल है यानी बीएसएफ, ऑपरेशन सर्द हवा बीएसएफ के द्वारा चलाया जा रहा है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो राजस्थान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर जो घने कुहासे में घुसपैठ की घटनाएं होती हैं उनको रोकना इसका उद्देश्य है। ऑपरेशन गंगा ये आपको पता होगा यूक्रेन, यूक्रेन में जो नागरिक फंसे हैं भारतीय उन्हें वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया, यानी यूक्रेन से नागरिक वापस, नागरिक वापस लाने के लिए ये ध्यान रखना है आपको। और बी ब्रेक ऐप ये जो है किस मंत्रालय ने ये लॉन्च किया था, किस मंत्रालय ने इसे शुरू किया, तो ध्यान रखना है आयुष मंत्रालय, आयुष मंत्रालय। दोस्तों ये जो ऑपरेशंस हैं या ऐप होता है वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। पिछली बार जो एक पैट का एग्जाम हुआ था यूपी में, उत्तर प्रदेश पीईटी का, तो उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था कि नमस्ते योग जो एप्लीकेशन है वो किस मंत्रालय ने शुरू किया, तो वो आयुष मंत्रालय ने शुरू किया था नमस्ते योग। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए सभी आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। चलिए अब शुरू करते हैं। दोस्तों उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए ग्रामीण परिवेश की अगर आपको PDF जो e-book है अगर वो डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप इस e-book को डाउनलोड कर सकते हैं। इस e-book में हमने उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए जो ग्रामीण परिवेश है इसे पूरा चैप्टर वाइज कवर किया है। दोस्तों आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस के रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं से शाम सात बजे से सुबह छह बजे तक बिना मर्जी के काम न कराने का आदेश जारी किया? तो ये उत्तर प्रदेश ने आदेश जारी किया। अगला क्वेश्चन है, देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? तो 27 मई को जो है इनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है। दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें हमने जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक के उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की PDF ebook download करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश मीडिया डायरेक्टरी 2022 के विशेष अंक का विमोचन किसने किया? तो इसका विमोचन किसने किया? ध्यान रखना है सतीश महाना। और ये हैं कौन? ये उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले लेवेंडर महोत्सव का उद्घाटन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो जो लेवेंडर महोत्सव है ध्यान रखना है ये जम्मू कश्मीर से संबंधित होगा। ऑप्शन नंबर सी यहां पर करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भारत के लॉन्ग जंपर मुरली श्री शंकर ने ग्रीस में आयोजित बारहवीं इंटरनेशनल जंपिंग मीटिंग में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, 15 से 21 जून के बीच कौन सा देश अपनी पहली डिजिटल जनगणना करेगा? तो जो बांग्लादेश है ये 15 से 21 जून के बीच अपनी पहली डिजिटल जनगणना करेगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में द्विपक्षीय अभ्यास बोंगो सागर का तीसरा संस्करण भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ? तो भारत और बांग्लादेश के बीच जो है बोंगो सागर सैन्य अभ्यास शुरू हुआ। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो भारत ने इस चैंपियनशिप में कुल तीन पदक जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस बीमारी के लिए भारत में निर्मित त्वचा परीक्षण जल्द शुरू किया जाएगा? तो जो त्वचा परीक्षण है ये टीबी की बीमारी के लिए शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, वेक्टर जनित बीमारियों को खत्म करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार कौन सा अभियान शुरू करने जा रही है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, mission zero. दोस्तों उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, वो जो है जापानी इंसेफ्लाइटिस हो गया, डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, टाइफाइड, निमोनिया और जीका वायरस जैसी जो वेक्टर जनित बीमारी है इनको खत्म करने के लिए एक मिशन शुरू करने जा रहे हैं। कौन सा मिशन? ध्यान रखना है जीरो मिशन। ठीक, ये जो वेक्टर जनित बीमारियां हैं, ये सारी बीमारियां डेंगू, मलेरिया, टाइफाइड, इसके अलावा ये जितनी भी बीमारियां हैं तो इनको जो है खत्म करने के लिए जीरो मिशन शुरू करने जा रहा है उत्तर प्रदेश सरकार। राज्य सरकार का लक्ष्य क्या है? तो 2025 तक ये सरकार का लक्ष्य है कि जो वेक्टर जनित बीमारियां हैं इनको पूरी तरह से खत्म किया जाए। चिकित्सा, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग की हालिया प्रस्तुति के अनुसार 2017 और 2021 के बीच उत्तर प्रदेश में एक्यूट एंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम और जापानी इंसेफ्लाइटिस से होने वाली मौतों में क्रमशः 90% और 95% की गिरावट आई है। तो दोस्तों ध्यान रखना है, आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जीरो मिशन जो है ये किस राज्य से संबंधित है या किस राज्य सरकार ने जीरो मिशन को वेक्टर जनित बीमारियों को खत्म करने के लिए शुरू किया, तो ध्यान रखना है आपको उत्तर प्रदेश। ठीक, और इसके साथ ही आपको यह भी ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने यह लक्ष्य रखा है कि 2025 तक जो वेक्टर जनित बीमारियां हैं इनको खत्म किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शिक्षण संस्थान ने दृष्टिबाधितों के लिए स्मार्ट वॉच बनाई है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, IIT Kanpur. दोस्तों आईआईटी कानपुर जो संस्थान है यहाँ पर जो है जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने एक ऐसी घड़ी बनाई है जो कि नेत्रहीनों के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होगी। यानी ये जो कान आईआईटी कानपुर में घड़ी बनाई गई है ये नेत्रहीनों के लिए नई स्पर्श संवेदनशील स्मार्ट घड़ी विकसित की गई है। इसमें हृदय गति और शरीर में ऑक्सीजन जैसे स्वास्थ्य मापदंडों को जांचने के लिए भी सेंसर लगाए गए। इस घड़ी को national centre for flexible electronics के केमिकल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर सिद्धार्थ पांडा और विश्वराज श्रीवास्तव ने विकसित किया है। रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में लगभग उनचास मिलियन लोग नेत्रहीन और दो सौ पचासी मिलियन दृष्टिबाधित हैं। इनमें से 20% लोग भारत में रहते हैं। ये स्पर्शनीय इंटरफेस की अनुपस्थिति के कारण उपकरण का उपयोग नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से ध्यान रखना है कि आईआईटी कानपुर जो संस्थान है उन्होंने एक ऐसी स्मार्ट घड़ी विकसित की है जो कि उनके ऑक्सीजन लेवल का चेक कर सकती है। इसके साथ ही स्वास्थ्य मापदंड जो है उसको भी उस घड़ी के जरिए मापा जा सकता है। और दोस्तों ये जो घड़ी है ये समय भी ऑडियो के माध्यम से बताती है, यानी जब भी कोई नेत्रहीन व्यक्ति उसे स्पर्श करेगा तो उसमें जो संकेतक लगे हैं वो जो है ऑडियो के माध्यम से समय बताते हैं। ठीक, इसमें जो है सुई जो जैसे आमतौर पर देखा जाए घड़ियों में सुई होती है तो इसमें सुई का प्रयोग नहीं किया गया है, इसमें संकेतकों का प्रयोग किया गया है। ठीक, तो यही ध्यान रखना है कि नेत्रहीनों के लिए एक नई जो स्मार्ट घड़ी विकसित की है वो आईआईटी कानपुर संस्थान ने की है। और अगर नाम पूछा जाए तो नाम भी ध्यान रखना है आपको, प्रोफेसर सिद्धार्थ पांडा और विश्वराज श्रीवास्तव ने इसे विकसित किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही ज्ञानवापी मस्जिद उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट हो वाराणसी, यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ज्ञानवापी मस्जिद वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर से सटी हुई है। इस मस्जिद को लेकर दावा किया जाता है कि इसे मंदिर को तोड़कर बनाया गया था और हिंदू पक्ष का ऐसा दावा है कि इस ढांचे के नीचे 100 फीट ऊंची विश्वेश्वर का स्वयंभू ज्योतिर्लिंग स्थापित है। पूरा ज्ञानवापी जो इलाका है ये एक बीघा नौ बिस्वा और छह धूर में फैला है। हालांकि कुछ इतिहासकारों का यह भी मानना है कि जो ज्ञानवापी मस्जिद है इसका निर्माण चौदहवीं सदी में हुआ था और इसे जौनपुर के सरकी सुल्तानों ने बनवाया था, लेकिन फिर भी इस पर विवाद है। तो दोस्तों अक्सर ये जो ज्ञानवापी मस्जिद है इस पर विवाद बना रहता है। आपको ध्यान रखना है ये कहाँ पर स्थित है, तो वाराणसी में ये स्थित है। और विवाद क्यों रहता है, तो हिंदू पक्ष है उनका ये दावा रहता है कि ये जो ज्ञानवापी मस्जिद है ये मंदिर को तोड़ करके बनाई गई है, जबकि जो मुस्लिम लोग हैं उनका ये दावा है कि वो उनके शासकों के द्वारा बनाई गई है। ठीक, तो आपको यहाँ से यही ध्यान रखना है कि कहाँ पर स्थित है, तो उत्तर प्रदेश के ये वाराणसी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का सत्रहवां संस्करण का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 29 मई से 4 जून के बीच। मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का सत्रहवां जो संस्करण है इसका आयोजन 29 मई से 4 जून 2022 तक नेहरू सेंटर ऑडिटोरियम वर्ली मुंबई में आयोजित किया जा रहा है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता श्रेणी में 119 फिल्मों और गैर प्रतिस्पर्धा श्रेणी में दो फिल्मों की स्क्रीनिंग की जाएगी। बांग्लादेश की आज़ादी के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में जो बांग्लादेश है उसे कंट्री इन फोकस चुना गया है। तो ध्यान रखना है, आपसे पूछा जा सकता है कि मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का सत्रहवां संस्करण जो है ये कब से कब तक आयोजित किया जा रहा है, तो 29 मई से 4 जून तक। कहां पर आयोजित किया गया, तो मुंबई में वर्ली में जो नेहरू सेंटर ऑडिटोरियम है यहां पर यह आयोजित किया जा रहा है।
अब दोस्तों महाराष्ट्र से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे कि देश की जो पहली मेडिकल सिटी है इंद्रायणी मेडिसिटी, ये कहां पर स्थापित हुई? तो ये जो है पुणे, ध्यान रखना है आपको, पुणे महाराष्ट्र में ये स्थापित हुई है। इसके अलावा ध्यान रखना है स्टैचू ऑफ नॉलेज, दोस्तों हाल ही में ये स्टैचू बनाई गई है, ये कहां पर बनाई गई है? लातूर, लातूर महाराष्ट्र में ये बनाई गई है, ध्यान रखना है आपको। और ये किसकी प्रतिमा है? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर की ये प्रतिमा है। देश की पहली वाटर टैक्सी जो है ये कहां पर शुरू हुई? तो ध्यान रखना है ये मुंबई में शुरू हुई है, मुंबई में शुरू हुई है देश की पहली वाटर टैक्सी। दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल कौन सा है? तो रेडियो अक्ष के नाम से, ध्यान रखना है रेडियो अक्ष के नाम से। और ये जो है कहां पर शुरू किया गया, यानी कहां पर इसे लॉन्च किया गया, तो वो भी ध्यान रखना है नागपुर, नागपुर, नागपुर महाराष्ट्र में इसे लॉन्च किया गया। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या है कि देश की पहली 100% डिजिटल बस सेवा का उद्घाटन मुंबई में हुआ है, ध्यान रखना है देश की पहली 100% डिजिटल बस सेवा का उद्घाटन। अगला क्वेश्चन है पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूजर सम्मेलन ये कहां पर जो है आयोजित किया गया? तो यहां पर देखना है क्रूज सम्मेलन होगा, तो ये मुंबई में आयोजित किया गया, ये भी ध्यान रखना है। अगला है कि खावती ऋण योजना कहां से संबंधित है? ये भी महाराष्ट्र से संबंधित है, महाराष्ट्र से ये संबंधित है। और अगला है मांझी वसुंधरा अभियान, ये भी महाराष्ट्र से ही संबंधित होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों एक क्वेश्चन और ध्यान रखना है कि अजंता और एलोरा की जो गुफाएं ये कहां पर हैं? तो ये महाराष्ट्र में स्थित हैं। ये कई बार एग्जाम में पूछी गई हैं, अजंता की गुफा और एलोरा की गुफा ये कहां पर हैं, तो अच्छे से ध्यान रखेंगे, ये महाराष्ट्र में स्थित है। एक क्वेश्चन दोस्तों और ध्यान रखना है कि हाल ही में जो महाराष्ट्र का महाबलेश्वर का मांघर गांव है, ठीक, यहाँ पर लिखेंगे मांघर, मांघर गांव जो है ये मांघर गांव ये महाराष्ट्र के महाबलेश्वर का है। इसे जो है देश का पहला शहद वाला ये गांव बना है। ठीक, आपसे पूछा जा सकता है कि देश का पहला शहद वाला गांव कौन सा बना, तो मांघर गांव जो कि महाबलेश्वर महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक, तो ये सारे क्वेश्चन महाराष्ट्र से रिलेटेड है, अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 29 मई को। संयुक्त राष्ट्र हर साल 29 मई को संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाता है। संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस लगभग 4200 शांति सैनिकों को सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र के तहत अपनी जान गंवाई है। इस वर्ष उनकी चुनौतियां बढ़ गईं क्योंकि वे न केवल लोगों की रक्षा कर रहे हैं बल्कि कोविड नाइन्टीन महामारी से भी जूझ रहे हैं। दोस्तों पहला संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन जिसने यूएन ट्रूस सुपरविजन ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है, तो उसने जो है पहली बार 29 मई 1948 को फिलिस्तीन में परिचालन शुरू किया था। ठीक, ये भी ध्यान रखना है आपको। यहाँ पर जिसे होगा ध्यान रखना है, पहला संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन जिसे यूएन ट्रू सुपरविजन ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है, तो उसके द्वारा जो है फिलिस्तीन में इसका परिचालन शुरू हुआ था 29 मई 1948 को। 2022 की थीम भी याद रखेंगे, people peace progress the power of partnership, ये 2022 की थीम रही। किस दिवस की? तो संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है उसकी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय व्यापार पोर्टल किसने लॉन्च किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Anupriya Patel ने। वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री जो अनुप्रिया पटेल हैं, उन्होंने 27 मई 2022 को नई दिल्ली में भारतीय व्यापार पोर्टल का शुभारंभ किया। यह पोर्टल भारतीय निर्यातकों और विदेशी खरीदारों के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार केंद्र के रूप में काम करेगा। इस पोर्टल को भारतीय निर्यात संगठनों के द्वारा विकसित किया गया है। पोर्टल भारतीय निर्यातकों को डिजिटाइज करेगा और उन्हें ऑनलाइन खोजने योग्य बनाने में मदद करेगा। तो ध्यान रखना है आपसे कि भारतीय व्यापार पोर्टल का शुभारंभ जो है किसने किया, तो वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री जो अनुप्रिया पटेल हैं उन्होंने दिल्ली में भारतीय व्यापार पोर्टल का शुभारंभ किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में बंदर की एक नई प्रजाति की खोज की गई? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Arunachal Pradesh में। और यहाँ पर आप ये इमेज देखिए, ये जो बंदर है ये नई प्रजाति का पाया गया है, कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण GSI, zoological survey of India, इसके दोस्तों जो निदेशक हैं वो कौन है? तो ध्यान रखना है आपको धृति बनर्जी। ठीक है, धृति बनर्जी जो है ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की कौन है? निदेशक हैं। तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने अरुणाचल प्रदेश में बंदर की एक नई प्रजाति की खोज की है और इस प्रजाति को नाम क्या दिया गया? तो सेला मकाक या मकाका सेलाई इसे नाम दिया गया है। सेला दर्रे में पाए जाने के कारण इसका नाम सेला मकाक या मकाका सेलाई रखा गया। मकाका सेलाई नाम की यह नई प्रजाति अरुणाचल प्रदेश के पश्चिमी और मध्य भागों में पाई गई है। बता दें कि तवांग में अरुणाचल मकाक प्रजाति के बंदर पाए जाते हैं। देख यहाँ से एक बात ध्यान रखनी है कि जो तवांग है अरुणाचल में, वहां पर जो है मकाक प्रजाति के बंदर पाए जाते हैं, लेकिन विशेषज्ञों के मुताबिक जो सेला दर्रा है यहाँ पर जो नई प्रजाति पाई गई है वो तवांग जिले के अरुणाचल मकाक प्रजाति से अलग है। ठीक, तो ध्यान रखना है हाल ही में ये नई प्रजाति बंदरों की पाई गई है कहाँ पर? तो अरुणाचल प्रदेश में पाई गई है और सेला दर्रे में ये पाए गए हैं, इस वजह से इनका नाम जो है सेला मकाक या मकाका सेलाई रखा गया है। ठीक, तो आपको यही पूछा जाएगा कि जो बंदर की नई प्रजाति है सेला मकाक या मकाका सेलाई, ये कहाँ पर पाई गई? तो अरुणाचल प्रदेश की सेला दर्रे में। अगला क्वेश्चन है, mobile access tech company Kizi द्वारा रिलीज किए गए एक अध्ययन के अनुसार घर से काम करने के लिए कौन सा शहर दुनिया का सबसे अच्छा शहर है? तो कौन सा शहर है? ध्यान रखना है सिंगापुर।
मोबाइल एक्सेस जो टेक कंपनी है कीजी, इसके द्वारा एक अध्ययन किया गया और ये बताया गया कि घर से काम करने के लिए जो सिंगापुर है ये दुनिया का सबसे अच्छा शहर। इसके बाद कौन सा है तो वॉशिंगटन, इसके बाद Austin, Bern, Zurich, Geneva, San Francisco, Boston, Stockholm और लिवरपूल का स्थान आता है। कीजी ने जर्नल ऑफ पब्लिक इकोनॉमिक्स और विश्व बैंक के डेटा का विश्लेषण करके ये रिपोर्ट तैयार की है। ठीक, तो जो सिंगापुर है ये दुनिया का सबसे अच्छा शहर है घर से काम करने के मामले में, और ये रिपोर्ट किसने तैयार की है तो ध्यान रखना है मोबाइल एक्सेस टेक कंपनी है कीजी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व व्यापार संगठन की एक समिति के नए अध्यक्ष के रूप में किस भारतीय को नियुक्त किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Anwar Hussain Sheikh को। भारत सरकार के जो अधिकारी है अनवर हुसैन शेख, इन्हें जो है विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ की व्यापार से जुड़ी तकनीकी बाधाओं पर समिति का चेयरमैन बनाया गया। दस साल बाद ऐसा पहली बार हुआ जब किसी भारतीय अधिकारी को इस पद के लिए चुना गया। वह मेक्सिको के एलिसा मारिया ओलमेडा की अलेजांद्रो का स्थान लेंगे। डब्ल्यूटीओ के सदस्य देश इस समिति का उपयोग व्यापार से जुड़ी उन चिंताओं, कानून, नियमन या प्रक्रियाओं पर चर्चा के लिए करते हैं जिनसे व्यापार प्रभावित होता है। और जो भारत है ये डब्ल्यूटीओ का सदस्य कब बना तो ध्यान रखना उन्नीस सौ पचानवे से भारत विश्व व्यापार संगठन का सदस्य देश है। ठीक, तो ध्यान रखना है कि जो डब्ल्यूटीओ की व्यापार से जुड़ी एक समिति है उसका चेयरमैन बनाया गया किसे, अनवर हुसैन शेख को। और दोस्तों डब्ल्यूटीओ की अगर बात करें वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, इसकी स्थापना कब हुई तो ध्यान रखना है एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को जो है डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई। और दोस्तों इसका हेडक्वार्टर कहां पर है तो ध्यान रखना है आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी डायरेक्टर जनरल कौन है तो नगोजी ओंकोजा इवेला इसकी डायरेक्टर जनरल है। और ये जो है अभी एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था, जो आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम हुआ था कि 2021 में डब्ल्यूटीओ की जो डायरेक्टर जनरल बनी है वो कौन बनी, तो आपको नाम ध्यान रखना है नगोजी ओंकोजा इवेला। अगला क्वेश्चन है, अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट कहां पर चालू किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Jaisalmer, Rajasthan. Adani green energy limited की इकाई Adani hybrid energy Jaisalmer one limited ने राजस्थान के जैसलमेर में 390 मेगावाट के पवन एवं सौर हाइब्रिड ऊर्जा संयंत्र का परिचालन शुरू कर दिया। कंपनी ने एक बयान में बताया कि यह भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड ऊर्जा उत्पादन संयंत्र है। हाइब्रिड ऊर्जा संयंत्र में सौर और पवन ऊर्जा उत्पादन का मेल होता है, जो इसे नवीकरणीय ऊर्जा का पूरा लाभ उठाने के लायक बनाता है। कंपनी के अनुसार ऊर्जा की बढ़ती मांग के लिए यह अधिक भरोसेमंद समाधान देगा। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की एक इकाई है Adani hybrid energy Jaisalmer one limited. तो ये जो इकाई है इसने राजस्थान के जैसलमेर में 390 मेगावाट के पवन एवं सौर हाइब्रिड ऊर्जा संयंत्र का परिचालन शुरू किया है और ऐसा भारत में पहली बार किया गया। ठीक, तो इस वजह से क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दोस्तों ये जो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड है ये है क्या? तो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड एक भारतीय अक्षय ऊर्जा कंपनी है, यानी रिन्यूएबल जो एनर्जी होती है वो कंपनी है और इसका मुख्यालय अहमदाबाद गुजरात में है और इसका जो स्वामित्व है वो भारतीय अडानी समूह के पास है। ठीक, तो ये आपको ध्यान रखना है कि मूल संगठन अडानी ग्रुप है और जिसके संस्थापक हैं गौतम अडानी। तो दोस्तों ये थे। अब यहाँ से राजस्थान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे। भारत का सबसे ऊंचा मेडिकल टावर ये कहां पर है? तो आपको ध्यान रखना है ये है राजस्थान में बन रहा है। ठीक, राजस्थान में बन रहा है। ऊंचाई कितनी है इसकी? तो 115.5 मीटर। अगला क्वेश्चन, देश का पहला ऐसा सरकारी अस्पताल जहां डॉक्टरों को श्रद्धांजलि देने के लिए मेमोरियल बनाया जाएगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। सवाई मानसिंह अस्पताल इसका नाम है और ये कहां पर है? तो ये जो है राजस्थान में स्थित है, सवाई मानसिंह। अगला है भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व, ये कौन सा है? तो रामगढ़ विषधारी है, रामगढ़ विषधारी जो कि बूंदी राजस्थान में पड़ता है। मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना राजस्थान से संबंधित, थार का रेगिस्तान ये भी राजस्थान से ही संबंधित है। ठीक है दोस्तों, थार का जो रेगिस्तान है ये और भी कई राज्यों में है, लेकिन जो अधिकतम हिस्सा है, जो मैक्सिमम हिस्सा है वो राजस्थान में पड़ता है। इस वजह से ये जो थार का रेगिस्तान है इसे राजस्थान में कहा जाता है। तो दोस्तों ये थे 30 मई से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये कल के वीडियो का क्वेश्चन था जो हमने आपसे पूछा था कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय लेखिका कौन बनी। इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था, गीतांजलि श्री। और दोस्तों ये यूपी की इनका जन्म हुआ है मैनपुरी में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखते हैं आज का क्वेश्चन। तो ये है आज का क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किस खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की एथलीट समिति का अध्यक्ष चुना गया? तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.